दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए Bihar के बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। Bihar में बदला मौसम का मिजाज, अगले तीन चार दिनों तक होगी अच्छी बारिश। जी हाँ, इन दिनों मानसून की ट्रप लाइन उत्तर भारत से हिमालय की तलहटी की ओर बढ़ रही है। इसकी वजह से Bihar की तलहटी वाले क्षेत्र में बारिश होने की उम्मीद है। हालांकि मानसून की सक्रियता तीन से चार दिन तक पूरे Bihar में देखी जाएगी। Bihar में अभी तक 830 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है। विशेष रूप से Bihar के पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, sitamarhi, kishanganj, अररिया, supaul, फारबिसगंज, khagaria, purnea और भागलपुर के इलाकों में अच्छी बारिश के आसार हैं। बड़ी खबर, अक्टूबर में कहर बरपाएगी कोरोना की तीसरी लहर, केंद्र सरकार की टीम की रिपोर्ट, बच्चों को सबसे ज्यादा खतरा। जी हाँ, कोरोना की दूसरी लहर के बाद लोग जिस तरह से लापरवाह हो गए हैं, उनकी नींद उड़ाने वाली खबर सामने आई है। केंद्र सरकार की एक कमेटी ने कहा है कि इसी अक्टूबर में कोरोना की तीसरी लहर कहर बरपा सकती है। भयावह बात यह है कि कोरोना की तीसरी लहर में सबसे ज्यादा खतरा बच्चों को हो सकता है। केंद्र सरकार की टीम ने तीसरी लहर को लेकर देश में की जा रही तैयारियों को नाकाफी बताते हुए इलाज के तमाम बंदोबस्त तैयार रखने को कहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि केंद्रीय मंत्रालय के तहत आने वाले national institute of disaster management की कमेटी ने कोरोना की तीसरी लहर का अध्ययन करने के बाद रिपोर्ट तैयार किया है। इस रिपोर्ट के मुताबिक देश में सितंबर के आखिरी तक कोरोना की तीसरी लहर का असर दिखना शुरू हो जाएगा। अक्टूबर में इसका पीक आएगा। तब ऐसी स्थिति हो सकती है कि देश में हर रोज कोरोना के पाँच लाख से ज़्यादा मरीज पाए जाए। ऐसे में पूरे देश में दो महीने तक जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो जाएगा। कई जगहों पर लॉकडाउन की भी जरूरत पड़ेगी। बड़ी खबर, Bihar बोर्ड की कक्षा ग्यारहवीं में नामांकन की तिथि बढ़ी, पहले चयन सूची से 31 अगस्त तक होंगे एडमिशन। जी हाँ, Bihar विद्यालय परीक्षा समिति ने प्लस टू स्कूल और कॉलेज में सत्र 2021-23 के लिए इंटर में नामांकन की अंतिम तिथि बढ़ा दी है। पहले मेगा सूची के अनुसार 24 अगस्त तक इंटर प्रथम वर्ष का नामांकन होना था, जिसे अब 31 अगस्त 2021 तक बढ़ा दिया गया है। छात्र ऑनलाइन OFSSS portal पर जाकर पहली चयन सूची से अब 31 अगस्त 2021 तक अपना नामांकन करा सकते हैं। Bihar में अनलॉक सिक्स पर फैसला आज, धार्मिक स्थल, पार्क और सामूहिक समारोह पर लगी पाबंदी पर सबकी निगाहें टिकी, सीएमजी की बैठक में होगा मंथन। जी हाँ, Bihar में अनलॉक सिक्स की तैयारी शुरू हो गई है। अनलॉक का पांचवा चरण 25 अगस्त तक है। बुधवार को क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक है। इसमें सबकी निगाहें धार्मिक स्थल पर लगी पाबंदियों पर टिकी हुई है। सरकार ने अभी प्रदेश के सभी मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे को बंद रखा है। जो भक्त है वो मंदिर के बाहर से भगवान के दर्शन कर रहे हैं। दूसरी तरफ पार्कों का भी यही हाल है। Patna के सभी पार्क बंद है। पार्कों में सिर्फ सफाई कर्मी ही जाते हैं। उम्मीद जताई जा रही कि अनलॉक छह में ये सारे खुल सकते हैं।
बड़ी खबर, Patna वालों के लिए अच्छी खबर, अब घर बैठे मंगवाए मनचाही सब्जियां, मंत्री ने रवाना की तरकारी एक्सप्रेस। जी हाँ, राजधानी वासियों के लिए एक अच्छी खबर है, अब घर बैठे ऑर्डर से मनचाही सब्जियां मंगा सकते हैं। इसके लिए तरकारी मार्ट डॉट इन ऐप के माध्यम से ऑर्डर करना होगा। इसी तरह तरकारी एक्सप्रेस राजधानी Patna में डोर टू डोर सब्जी बिक्री करेगी। सहकारिता मंत्री सुभाष सिंह और सचिव वंदना प्रेयसी ने Bihar राज्य सब्जी प्रसंस्करण एवं विपणन योजना के तहत मंगलवार को 10 तरकारी एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। राजधानी में तरकारी एक्सप्रेस सब्जी की चलंत आउटलेट के रूप में कार्य करेगी। खबर, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे का ऐलान, 6 से 25 सितंबर तक राज्य में चलेगा मिशन परिवार विकास अभियान। जी हां, Bihar सरकार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि राज्य में 6 सितंबर से 25 सितंबर तक मिशन परिवार विकास अभियान आयोजित किया जाएगा। इसके तहत 6 सितंबर से 12 सितंबर तक दाम्पत्य संपर्क सप्ताह तथा 13 सितंबर से 25 सितंबर तक परिवार नियोजन सेवा पखवाड़ा आयोजित किया जाएगा। खबर, बीजेपी जेडीयू के बाद अब हम पार्टी भी लगाएगी जनता दरबार, एनडीए में जनता दरबार लगाने की मची होड़। जी हां, बीजेपी और जेडीयू के बाद अब हम पार्टी भी जनता दरबार लगाएगी। Bihar के सत्तारूढ़ दलों में जनता दरबार लगाने की होड़ लगी हुई है। हर पार्टी अपने अपने स्तर पर जनता दरबार लगा रही है। अब एनडीए के सहयोगी दल हम पार्टी के एकमात्र मंत्री संतोष मांझी भी जनता दरबार लगाएंगे। पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के सरकारी बंगले पर अब 31 अगस्त से जनता दरबार लगाई जाएगी। इस बात की जानकारी हम पार्टी के प्रवक्ता दानिश रिजवान ने दी है। तुरंत की बड़ी खबर, हेल्थ विभाग में बम्पर वैकेंसी निकालने में जुटी Bihar सरकार, इन हजारों पदों पर भर्ती प्रक्रिया जल्द। जी हां, Bihar सरकार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि 20 दिनों में राज्य में करीब 3000 चिकित्सकों की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। साथ ही आने वाले दिनों में 18,000 एएनएम की नियुक्ति की जाएगी, जिसमें स्वास्थ्य विभाग के स्तर पर साढ़े दस हजार एएनएम की स्थायी तौर पर नियुक्ति होगी और एनएचएम के तहत 800 एएनएम की नियुक्ति होगी। अगली बड़ी खबर, Bihar में अब हर तरह के आपात सेवाओं के लिए डायल करें 112 नंबर, एक जगह मिलेगी पुलिस, एम्बुलेंस व अग्निशमक सेवाएं। जी हाँ, राज्य में अब हर तरह की इमरजेंसी के लिए जल्द ही एक नंबर 112 होगा। इसके लिए emergency response support system launch किया जाएगा। गृह विभाग ने इस दिशा में सिस्टम तैयार करने का काम शुरू कर दिया है। इसके तहत 400 गाड़ियां खरीदी गई है, जो इमरजेंसी नंबर पर कॉल किए जाने पर स्पॉट पर पहुंचने और गश्ती के काम आएगी। पुलिस मुख्यालय के अधिकारियों के अनुसार इस साल दिसंबर माह में इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम को लॉन्च करने की तैयारी है। दरअसल राज्य में अभी अलग अलग इमरजेंसी सेवाओं के लिए अलग अलग नंबर है। पुलिस के लिए 100, फायर ब्रिगेड के लिए 101 और एम्बुलेंस के लिए 102 इमरजेंसी नंबर डायल करना होता है। नया सिस्टम लॉन्च होने के बाद इमरजेंसी सेवा के लिए एक ही नंबर 112 डायल करना होगा।
बड़ी खबर, Bihar में किसानों के लिए प्रोत्साहन राशि की दर निर्धारित, जानिए फसल के किस मॉडल पर कितनी मिलेगी मदद। जी हाँ, खेती में नई तकनीक के हस्तांतरण को बढ़ावा देने के लिए कृषि विभाग ने विभिन्न मॉडलों की प्रोत्साहन राशि की दर को निर्धारित कर दिया है। कृषि निदेशक आदेश तितरमारे की अध्यक्षता में यूनिट कॉस्ट कमेटी की बैठक हुई। यूनिट कॉस्ट मॉडल पर दी जाने वाली प्रोत्साहन राशि की बात करें तो चावल के मॉडल पर किसान को छत्तीस सौ रुपये प्रति एकड़ अथवा नौ हजार रुपये प्रति हेक्टेयर मदद मिलेगी। बिना जुताई के गेहूं, अरहर, उड़द उगाने पर भी यही राशि मिलेगी। हाइब्रिड मक्का, सोयाबीन और गर्मी की मूंग के लिए सरकार किसान को चौबीस सौ रुपये प्रति एकड़ देगी। बड़ी खबर, Bihar में अब जमीन रजिस्ट्री के साथ होगा म्यूटेशन, सरकार करने जा रही है बड़ी बदलाव। जी हां, Bihar सरकार अब जमीन रजिस्ट्री कराने की व्यवस्था में बड़ा बदलाव करने जा रही है। नई व्यवस्था को लेकर फिलहाल प्रयोग किया जा रहा है, जिसके मुताबिक रजिस्ट्री में थोड़ा देर होगी, लेकिन रजिस्ट्री के साथ म्यूटेशन भी हो जाएगा। इस प्रयोग के लिए सरकार ने shiekhpura जिले के एक गांव को चुना है। इस काम के लिए सरकार आईआईटी रुड़की की मदद ले रहा है। बताया जा रहा है कि इस प्रयोग के लिए रजिस्ट्री के लिए कोई आदमी अर्जी देगा तो सबसे पहले सर्वेयर या अमीन जमीन के प्लॉट पर जाएंगे, वो बिकने वाले जमीन के प्लॉट का नक्शा बनाएंगे। सर्वेयर या अमीन के प्लॉट पर जाने की सूचना जमीन बेचने और खरीदने वालों की दी जाएगी। उनकी मौजूदगी में चौहद्दी, खाता, खेसरा और रकबा के साथ प्लॉट का नक्शा बनेगा, वह रजिस्ट्री के साथ लगेगा। उसके बाद अंचल अधिकारी म्यूटेशन का प्रमाण देंगे।